अध्यक जी मैं दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत के मंदीर मंदीर में शिभर की महान जनता के द्वारा चुनकर आई हूं और मैं यहां से शिभर की महान जनता को आभार व्यक्त करती हूं उनके प्रती धन्यवाद देती हूं यह हमारा दूसरा टर्म है अध्यक जी दूसरी बार अध्यक्षपत पर चुने जाने के लिए मैं आपको हिर्दय की गहराई से बधाई वसुबकामनाई देती हूं महोदय मैं महा महीम राष्ट्रपती महोदय के अभिभासन पर धन्यवाद के लिए खड़ी हूं कामना करती हूं कि यह सस्वी प्रधान मंत्री आधर्नी नरेंदर मोदी जी और हमारे नेता पिकासपूरुस नितिस कुमार जी के नित्रित में हमारा देश और प्रधेश दीन दूनी राच चुगोनी तरक्ती करें अध्यक जी मेरा पडिवार स्वतंत सेनानी पडिवार रहा है आनंद मोहन जी के दादा जी स्वर्गे राम बहादुर बावू जिने कोशी का लोग गांधी कहते थे और मेरे दादा जी स्वर्गे स्वर्गे रामेश्वर बावु दोनों सुतंता सेनानी आंदोलन में साथ थे इस देश में आजादी और लोकतंत की अस्थापना में जब हम हमारे पुर्खों का बरा योगदान रहा है परंतु खेद है कि आज जब हम आजादी का अमरित महोच सब मना रहे हैं तो ठीक आज स से 50 साल पहले 5 जून 1975 में एक काली काली अंधेरी रात को जो यहां की उस समय में हिटलर की उपाधी दी जाती थी यहां इंदरा जी के जो हिटलर साही था उस तरज पर इमर्जेंसी ठोप दी गई इमर्जेंसी के चर्णों ने सिमित ताना साही की वकालत की चार्णों ने किसी ने कहा इंद्रा इज इंडिया इज इंद्रा लोक नायक जैपरकास नाराएन मुरार जी देशाई राज नाराएन मदू लीमे, चंसेखर जी, अटल विहारी वाजपेई जी, लाल कृष्णा आडवानी जी, जॉर्ज फर्नाडिस जी, नितिस कुमार जी, ललन जी, आनन्द मोहन जी, जैसे लाखों लोगों को, यहां तक कि उसमें लालू जी भी थे, लाखों लोगों को जेल के सलाखों में पूरे देश को जेल में तब्दिल कर दिया गया, नियाई पालिका पर पहड़ा बिचा दिया गया, प्रेस पर सेंसर सीप की तलवार लटका दी गई, संबीधान के साथ अने को छेर खानिया की गई, तीन वर्ष की कठी लड़ाई, हजारों को लाथी गोली, जेल, मौत को परन लाखों लोगों को जेल में अपनी जवानियां गवाने के बाद देश उस खौफनक मंज़ से बाहर मिकला, नाम परा दूसरी आजा दी, लेकिन अस्चर्ज है कि जिन लोगों ने देश को कईद खाने में तब्दिल कर दिया, लोगतंदर का गला गोटा, प्रेस और न है, संबीधान खत्रे में है, इस तरह से हमने देखा, संबीधान का मजा कुराते हुए, संबीधान की कौपी हाथ में रखकर सपत लेते रहे, अध्यक्जी जी, आजादी के अमरित महोसब बर्स में मिला यह जना देश, आजादी, भ्याइपालिका और प्रेस की आजादी क हम हर कीमत पर अच्छू रखने का देश को संबल, संबीध और स्रेश्ट बनाने का महिलाओं को शक्ती शंपन, युबाओं को रोजगार के अफसर परदान करने का, चोरों लुटेरों, बैमानों से भ्रष्टाचार मुक्त बनाने का, ए परदान मंत्री जी, इस दिसा में म महिलाओं को आरक्षन दिया, और महिला ससक्ती करन के लिए उसी तरह से विहार के मानने मुक्त मंत्री जी ने पचास परसें पंचायती राज में महिलाओं को आरक्षन दिया, इस तरह से महिला ससक्ती करन को आगे बढ़ाया, पूरा देश उनके साथ अभी आज परदान मंत पत्हुत में सबस्क्राइब ओनुजवतरी बनने पर हार्दिक पधाय देता है और दिंगर जीने कभी कहा था सेनानी गरो प्रियास अभय सारा इतिहास तुमहारा है यह लुटत आप ऑखे भुजते ही सारा आकास तुमहारा है sampai मैं आपके माद्य हम से मांग करती हूं कि मैं माता सीता की प्राकटि भूमी पुनोरा धाम में जमीन अधी गरहन और सौंधरी करन के लिए माननिय मुखमंत्री नितिस कुमार जी के द्वारा 72 करोर और 47 राक रुपे के आवंटन और माननिय प्रधान मंत्री जी द्वारा माज करोर रुप्या प्रधान करने के लिए सिर्वहर सीता मरी सही सभी मितला वासियों की तरफ से कोटी कोटी आभार प्रगट करती हूं मैं आपके माद्य हम से पुर्जोर मांग करती हूं सिर्वहर को रेल मार्ग से जोरने और बरसों से बंद परे रीगा चीनी मील को चालू क कराने चोटा जीला तॉरित्विकास के तरफ पर धाका को जीला बनाने इस पर ध्यान देने का कश्ट करेंगे अंतिम मैं आपके माध्यम से माङ करती हूँ कि अजोधिया सितामनी जनकपूर सितामनी जनकपूर की वीच एस पेसल कोरिडॉर बना कर से धालों को यता-यत सुग तो बिहार में बहुत सारे कमी ये हो गया है संसाधन की कमी हो गई है तो हमारा जो पार्टी का पूराना मांग है कि बिहार को विसेसराज का दर्जा देने की मैं पुर्जोर मांग करती हूं और फिर से मैं राश्पती के अभिभाशन का मैं अनुमोधन करते हुए आपने जो ह में समय दिया है इसके लिए मैं धन्यवाद देती हूँ जय हिंद जय बिहार जय सीवर बहुत